बारत के आध्यात्म यूगों में इस्त्री देवी का रूप है आज के यूग में हम मा काली, मा दुर्गा, मा सरस्वती, मा लक्स्मी एसी कहीं देवियों की पुजा अर्चनाह गरों में करते हैं आज भी हमारे देश और समाज में इस्त्री यूगा इस्तान इस्वर सरूप होता है मगर इसके बावजूत इस कल्यूग में एसी कहानिया आए दिन हमें सुनने में आही जाती है जहां महीलाओं के प्रति अन्याय अवद्रता बरताव किये जाते हैं उन पर सामोहिक प्रतिबंद लगाया जाता है महीला गरेलू हिंसा का सिकार होती है निमन इस्तर पर सामाजिक द्रश्टिकोन महीलाओं को दबा कर और डर कर रहने पर मजबूर कर देता है पर्यसारिक प्रूपर चलन हमारे सामाजिक व्यवार पर एक बहुत बड़ा प्रस्ट चिन्न लगाते हैं कि आखिर क्यूं आजादी के इतने साल बाद भी महीलाओं ससक्त और आत्मनिर्वर नहीं हो पाई आखिर क्यूं महीलाओं सांसारिक वेडियों से अभी तक जकड़ी हुई है आखिर वो दिन कब आएगा जब हम एक इस्त्री की मन की गाटे खोल कर उसके अंदर का खोलता इतियास पड़ेंगे और आखिर कब हम एक इस्त्री को रसोई और ग्रहनी की गणित से परे देखेंगे इन सारे सवालों के जवाब आज हम आपको डुंगपूर सहर के उन्नती सेवासंस्तान के माध्यम से देना चाते हैं दरसल डुंगपूर सहर के गट वर्सों से कुछ तीन से चार महीलाओं ने उन्नती सेवासंस्तान की इस्ताबना की जिसके अंतर गट सभी महीलाओं मिलकर प्रती महा एक किलो पापड बनाती थी और उसे बेचा करती थी दीरे दीरे महीलाओं को सासक्त और आत्मनिर्बर बनाने का यह मिसन सहर की बाकी महीलाओं तक पहुचने लगा और दीरे दीरे सहर की महीलाओं उन्नती सेवासंस्तान से जुड़कर अपनी सेवाई देने लगी दीरे दीरे उन्नती सेवा संस्तान ने पापड बनाने के अलावा बाकी कामों में भी अपने हाद अजमाना सुरू कर दिया इन कामों में सिलाई, मसाला पैकिंग, पत्तल दोना, बनाना आधिकारे सामिल थे इस सेवा संस्तान के कार्यों से ततकालिन सभापती केके गुपता को अवगत करवाया गया सभापती गुपता ने नगर प्रिसत के माध्यम से उन्नती सेवा संस्तान की महिलाओं को ससक्त और आत्मनिर्वर बनाने की इस मुहिम में अपना और नगर परिशत का योगदान देते हुए निर्दारित आर्थिक मदद मुहया कराई आपको बता दे कि नीवर्तमान सभाबती केके गुपता ने 19 सेवा के लिए सेनेटरी पेड की मसिन भी लगाई थी जिसकी मदद से कम दोरों में महिलाओं को सेनेटरी पेड़ भी की सुविदा उपलब्त कराई जा रही है आपको बता दे कि 19 सेवा केंदर के अलावा भी नीवर्तमान सभाबती केके गुपता ने नगर परिशत और सहर के विकास के लिए एक से बढ़कर एक काजी किये और डुंगपूर को देश प्रदेश में पहचान दिलाई आज डुंगपूर जैसे विक्सित और सुन्दर सहर में 19 सेवा संस्तान अपने अंदर पच्चास से ज़्यादा महिलाओं को आत्मनिरभर और ससक्त बनाने का केंदर बना हुआ है गोरतलब है कि सहर में जहुरतमन महिलाओं को आत्मनिरभर और स्वरोजगार हेतु प्रेरित करने के उद्देशे से आज सास्त्री कोलन इस्तित 19 सेवा संस्तान में प्रात्व 10 बजे से साए 4 बजे तक स्वरोजगार सिविर का आयोजन भी किया गया है संस्तान की अध्यक्ष निलम स्रीमाल ने डिलाइनियूस से बात करते हुए बताये कि महिलाओं को ससक्त बनाना और महिलाओं को स्वरोजगार से जोडने के तु नीवरतमान सभापती केके गुपता की प्रेणा से संस्ता दुआरा एक दीवसे स्वरोजगार सिविर का आयो मिले हमारे तरह तरह के यहां पर काय रहे हैं पापड़ पापड़ी बनाना मुख्वास मसाला उद्योग पत्तल दोंदेया ठेलिया बनाना पैटिकोट बनाना हमने बहुत सरी योदना कर रखी है और जो भी महिला यहां पर आए तीन दिन का हम इसको प्रशिक्षन देंगे औ स्रीमाल ने सहर सहीद जिले के आसपास की समस्त महिलाओं को सीविर में भाग लेने की अपिल भी की है संस्तान की सचीव मोनिका पहार ने बताया कि वरतमान में संस्तान में सिलाई प्रसिक्षन के साथ महिला गर्व उद्योग का भी संचालन किया जा रहा है जिसमें पापड बनाना पापडी मसाला उद्योक, मसाला उप्योक, पतल दोने, मसाला पैकिंग, मास्क बनाना, मौमबत्ती बनाना, सिलाइक, मैं पैटिकोट और रुमाल बनाना सहीद, अन्यकारे किये जा रहे हैं साथी इस सीविर के साथ महीलाओं को स्वालंबी बनाने हेत्तु सीविर में प्रेरित किया जाएगा हम सभी जानते हैं कि कोरोना के बाद हमारे देश में घरीब और मध्यमवर्गी परिवारों की इस्तिदी आर्थी ग्रूप से कमजोर हो गई है एसे में 29 सेवा संस्तान के घर की महीलाओं को ससक्त और आर्थी ग्रूप से आत्मनिर्वर बनाना बहत सरान्य काम है जिसे पूरे सहरबर का सयोग मिलना चाहिए अगर आपने अभी तक हमारे न्यूज चैनल को लाइक नहीं किया है सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को लाइक वा सस्क्राइब करें धन्यवाद कर दो जल्दी से हमारे चैनल को लाइक नहीं किया है